हेलो विद्यार्थियों, इस वीडियो के माध्यम से हम आज करुण रस के विषय में चर्चा करेंगे। हम अपने पिछले कई वीडियो से रस पर चर्चा करते आ रहे हैं। हमने देखा था काव्य के पठन, श्रवण अथवा दर्शन से सहृदय को जो आनंद प्राप्त होता है उसे हम रस कहते हैं, अर्थात रस का अर्थ है आनंद। जब हम करुण रस की स्थिति को देखते हैं तो सबसे पहले हमें यहाँ पर देखना होगा करुण रस का स्थायी भाव क्या है। करुण रस का स्थायी भाव होता है शोक। शोक ही जब विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव का संयोग पाकर रस रूप में निष्पन्न होता है तो हम उसे करुण रस के नाम
से अभिव्यक्ति देते हैं। हम इसमें विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भाव इन सभी की स्थिति को देखते हैं। इष्ट नाश इष्ट नाश एवं अनिष्ट की प्राप्ति से उत्पन्न होने वाला रस करुण रस कहा जाता है। इष्ट नाश अर्थात कोई हमारा इष्ट है, प्रिय है और उसका नाश होना या फिर अनिष्ट होना, कोई बुरा का हो, कार्य हो, संपन्न होना, वहाँ करुण रस की स्थिति होती है। स्थायी भाव हम देख चुके हैं, इसका शोक है। इसकी उत्पत्ति शोक, क्लेश, विनिपात, इष्टजन, विप्रयोग, विभवनाश, वध, बंधन आदि विभावों द्वारा होती है। अर्थात केवल मृत्यु ही इसका एकमात्र कारण नहीं होता है। यदि हमारे वैभव का नाश हो जाए, बंधन की स्थिति हो, तो वहाँ पर भी यह शोक की स्थिति होती है। इसके आलंबन मृत व्यक्ति या दीनहीन अवस्था प्राप्त कोई व्यक्ति होता है। जब हम इसके उद्दीपन विभाव के ऊपर प्रकाश डालते हैं तो मृतक का दाह कर्म, उसका गुण श्रवण इत्यादि इसके अंतर्गत आते हैं। रोना, कल्पना, भूमि पतन, उच्छ्वास, प्रलाप आदि अनुभाव तथा मोह, निर्वेद, विषाद, जड़ता इत्यादि व्यभिचारी भाव इसके अंतर्गत आते हैं। इस तरह करुण रस की स्थिति शोक स्थायी भाव के माध्यम से निष्पन्न होती है। हम इसे भी एक उदाहरण के माध्यम से देखते हैं। देख सुदामा के दीन दशा करुणा करके करुणा निधि रोए, पानी परात को हाथ छुयो नहीं, नैनन के जल से पग धोए। स्थिति है जब श्री कृष्ण सुदामा को अपने पास देखते हैं, आते हैं सुदामा श्री कृष्ण के पास और उनकी अवस्था को देखते हैं श्री कृष्ण तो स्थिति बहुत ज़्यादा खराब है। उनके पाँवों में कांटे चुभे हुए हैं, बिवाइयाँ पड़ी हुई है, बहुत बुरी स्थिति में, दयनीय स्थिति में वो है। और उस समय जब श्री कृष्ण अपने मित्र के, जो उनका बचपन का मित्र है, उसके पैर धोते हैं तो क्या स्थिति बनती है? देखिए सुदामा की दीन दशा, करुणा करके करुणा निधि रोए। इतने करुणाशील हैं दयानिधि श्री कृष्ण के, वो रो उठते हैं और इतना रोते हैं, इतना रोते हैं कि कवि ने उसके लिए यहाँ पर जो भावना अभिव्यक्त की है वह है, पानी परात को हाथ छुओ नहीं, नैनन के जल से पग धोए। परात में पानी भरा हुआ था चरण धोने के लिए, परंतु वह उसे छूते भी नहीं हैं और अपने नेत्रों के जल से ही उनके चरणों को धो देते हैं। यह है करुण रस की स्थिति। आपको याद रखना है, करुण रस का स्थायी भाव शोक है। आप इसे अच्छे से याद कर लीजिए। आपने प्रथम वर्ष में सुदामा चरित्र के अंतर्गत इस पद को पढ़ा है, इसलिए पद आपका पढ़ा हुआ है। शांत रस की स्थिति को जब हम देखते हैं तो शांत रस का स्थायी भाव निर्वेद है। तत्व ज्ञान या वैराग्य का, वैराग्य के कारण उत्पन्न होने वाला, निष्पन्न होने वाला शांत रस जिन आलंबन के माध्यम से अभिव्यक्ति पाता है वह है अनित्य रूप संसार का ज्ञान तथा परमार्थ चिंतन इत्यादि। इसके उद्दीपन विभाव है पुण्य आश्रम, तीर्थ स्थान, रमणीय वन और सत्संग आदि। इसके संचारी भाव के अंतर्गत आते हैं धृति, निर्वेद, मति, स्मृति, हर्ष इत्यादि। या अनुभाव, रोमांच इत्यादि इसके होते हैं। हम इसे एक उदाहरण के माध्यम से जब देखते हैं तो उदाहरण इसका है, एक ही देश दोनों को जाना होगा, बचने का कोई नहीं बहाना होगा। आप शांत रस के अंतर्गत किसी भी भक्ति पूर्ण पद को ले सकते हैं। सब भक्तिपूर्ण पद आपके शांत रस की ही अभिव्यक्ति करवाते हैं। तो हमने यहाँ पर तीन रसों को देखा। हमने अपने पिछले वीडियो में श्रृंगार रस की स्थिति देखी थी और यहाँ पर हमने दो रस और देखे हैं, करुण रस और शांत रस। आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी अवश्य प्रेस कर दें।